पप्पू यादव राजनेता के साथ साथ राजनीतिक पहलवान भी हैं। कुश्ती के हर दाव पेंच को बखूबी समझते हैं और मौका लगते ही धोबिया पाट देना जानते हैं। पर यह अलग बात है कि चुनावी मैदान में पिछले दो सालों से वे चारों खाने चित्त हो रहे हैं, पर उनका दंगल प्रेम किसी से छुपा नहीं है। लिहाजा जैसे ही मौका मिलता है, कुश्ती के हर दांव पेच को समझने बूझने मैदान में पहुँच जाते हैं और गौर से दंगल में दांव सीखने लगते हैं। ऐसे ही एक दंगल में पप्पू यादव पहुँच गए। यहाँ हो रही कुश्ती की बारीकी को समझने लगे तो लोंगो ने अखाड़े के पहलवानों के दंगल का उनको जज बना दिया। दरअसल लखीसराय के केआरके खेल मैदान में दो दिवसीय राज्य स्तरीय दंगल प्रतियोगिता का आयोजन था और अंतिम दिन पप्पू यादव, विवेका पहलवान, दुलार चंद यादव, रतन सिंह के साथ मधुसूदन पहलवान इस आयोजन के निर्णायक थे। इस दंगल में झारखंड, यूपी, हरियाणा समेत कई राज्यों के पहलवान आए थे। तो महिला कुश्ती के लिए भी कई महिला खिलाड़ी इस मैदान में मौजूद थी। अंठावन किलो वर्ग में वाराणसी की इंटरनेशनल मेडलिस्ट पायल शर्मा, 55 किलो वर्ग में इंटरनेशनल मेडलिस्ट धनवंती देवी, तिरपन किलो वर्ग में इंटरनेशनल मेडलिस्ट प्रियंका, इक्यावन किलो वर्ग में नेशनल मेडलिस्ट साध्वी चौहान, 45 किलो वर्ग में नेशनल खिलाड़ी आरती यादव और 35 किलो वर्ग की स्टेट खिलाड़ी भारती भी अखाड़े में जोर आजमाइश के लिए पहुँची थी। महिला पहलवान से लेकर पुरुष पहलवान इनाम पाने के लिए अखाड़े में दांव आजमाने में लगे थे। एक दूसरे को पटकनी देने की कोशिशें जारी थी तो राजनीतिक पहलवान पप्पू यादव इन पहलवानों को हरकारा दे रहे थे और महिला पहलवान ने बिहार में तो पुरुष वर्ग में झारखंड के पहलवान ने बाजी मारी, पर श्रेय पप्पू यादव को मिल गया।
यहाँ पे जो है दंगल जो बहुत अच्छा हुआ।
हाँ।
जो हमारे गुरु पप्पू यादव जी जैसे महान जो है व्यक्ति हैं यहाँ पे, वो पूरे दंगल को जमाने वाले आज के सरताज पप्पू पप्पू जी हैं।
हाँ। हाँ। चल धन्यवाद।
Thank.
यह जो मैदान है, यह मैदान सजा हुआ है पहलवानों से। चारों तरफ कुश्ती से प्रेम रखने वाले लोगों की भीड़ है। बीच में रेफरी हैं, अंपायर हैं और जज सामने बैठे हैं। जजों की कुर्सी पर पप्पू यादव, विवेका पहलवान सरीखे पहलवान भी हैं, जो राजनीति को भी समझते हैं और कुश्ती को भी बखूबी समझते हैं। जोर आजमाइश को गौर से देख रहे इन जजों ने जब फैसला किया तो लोगों ने ताली बजाई। सच्चाई यह है कि कुश्ती बिहार का अपना खेल है, इसे देसी खेल भी कह सकते हैं। लेकिन जिस तरह से धीरे धीरे ये लुप्त तो हो रहा है, उससे खासे लोग नाराज भी हैं। लोगों का कहना है कि कुश्ती को अगर प्रमोट किया जाए तो यह देश विदेश ही नहीं, इंटरनेशनल लेवल पर बिहार अपना नाम रोशन कर सकता है। और पप्पू यादव ने भी यही बातें कही। अब आपको दिखाते हैं ये कुश्ती की जोड़ आजमाइश कि एक पहलवान दूसरे पहलवान को चित्त करने के लिए कैसे पूरे दमखम के साथ लगे। काफी भीड़ है, चारों तरफ लोग गौर से इन पहलवानों की एक-एक जोर आजमाइश को देख रहे हैं, एक-एक दांव को समझने की कोशिश कर रहे हैं। धोबिया पाट से लेकर के कुश्ती पाट तक का एक-एक दांव समझने की कोशिश में पप्पू यादव भी लगे हैं। और जब पहलवान एक दूसरे को पराजित करते हैं तो मैदान तालियों से गड़गड़ा उठता है। और इसी तरह महिलाओं की कुश्ती जब शुरू हुई तब लोगों ने अपनी सांसें रोक ली। एक दूसरे को पटकनी देने के लिए अपनी ताकत लगा रही महिला पहलवानों ने जब सामने के अपने प्रतिद्वंदी खिलाड़ी को पटकनी देने के लिए पूरी ताकत लगा दी तो लोग ताली बजाने लगे। जो दृश्य आपको दिखा रहे हैं, जो आपके सामने स्क्रीन पर है, उस देख के आप समझ जाएंगे कि महिला पहलवानों ने एक दूसरे को पटकनी देने के लिए कितनी ताकत लगाई, क्या-क्या दांव पेच नहीं लगाए। और जब फैसला हुआ तो फैसला बिहार के पक्ष में गया। और इसके बाद पप्पू यादव ने कहा भी कि बिहार के राजनेताओं को, बिहार सरकार को कुश्ती को प्रमोट करना चाहिए।
आयोजन जो हमारी देश की सबसे प्राचीन खेल है जो मेरे ज़िंदगी का निर्माण करता है। इसको बढ़ावा देने की भारत सरकार कुश्ती पर कोई खर्च और बिहार सरकार नहीं करती है। आज गांव गांव में कुश्ती, कबड्डी, तैराकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, इस पर सरकार खर्च नहीं करती है। बिहार के किसी भी स्कूलों में फ़िज़िकल टीचर नहीं के बराबर है। हम चाहते हैं कि गेम के किसी भी गेम में वन टू टेन में आने वाले बच्चों को बिहार सरकार यदि वो इंडिया खेलता है तो उसको नौकरी की गुंजाइश मिलनी चाहिए। हम चाहते हैं कि हर गेम में वन टू टेन में रोज़गार के रूप में सरकारी नौकरी की व्यवस्था हो और व्यापार के लिए जो बच्चे खेलना चाहते हैं, उनको सरकारी सुविधा पर खेल नियात हो, कुश्ती गद्दे पर अब व्यवस्था हो गई है। हर ज़िले में कुश्ती के लिए एक बड़ा व्यवस्था हो, फुटबॉल, वॉलीबॉल के लिए। मैं बधाई देना चाहता हूँ आयोजक को, जिन्होंने एक बेहतर कुश्ती का निर्माण किया। और ऐसा ही हर ज़िले और अनुमंडल में अच्छे खेलों का, जो गाँव का खेल है, उसको डेवलप किया जाना चाहिए, जो भारत सरकार से समाप्त हो चुकी
हाँ।
यहाँ के माहौल भी अच्छा है और फिर सब कुछ रहने खाने का व्यवस्था भी अच्छा है अखाड़ा भी बहुत अच्छा था।
क्या नाम है?
प्रियंका कुमारी।
कहाँ घर है?
पटना। रहते हैं हम पटना में हॉस्टल में रहते हैं।
ठीक।
जो मेरे धीरज सर है ना वो देखिए मेरे धीरज सर है वो वही हम लोग का कराते हैं प्रैक्टिस।
ठीक।
खुलासा के लिए लखीसराय से रंजीत सम्राट की ये खास रिपोर्ट।